आज का वेबिनार हम स्टार्ट कर रहे हैं। आज का वेबिनार रहेगा vastu पे, 45 devta vastu. 45 devta vastu के ऊपर अब अध्ययन करने से पहले थोड़ा सा ये समझ लेते हैं, डिटेलिंग में हम बात करेंगे जब हम अपने, अपने कोर्सेज में जाएंगे। तो 45 devta vastu, 45 devta, तो 45 devta आप vastu का ऐसा आजकल चलन है कि हर व्यक्ति vastu कर रहा है, करा रहा है और सीख रहा है और सिखा रहा है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट बात सबसे ज्यादा vastu के पर्सपेक्टिव से 45 devta पे क्यों आ जाती है, क्योंकि ये 45 devta वो देवता फील्ड्स हैं जिसपे, जिसके अपने एट्रीब्यूट्स उस जगह से काम करते हैं। अब ये आए कैसे, बने कैसे, इसकी छोटी सी कहानी है जिसको हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। vastu purush, vastu purush को जब औंधे मुंह लिटाया गया, vastu purush जब औंधे मुंह लेटे तो औंधे मुंह लेटे तो ब्रह्मा जी ने उनके ऊपर सब जगह पे, ताकि वो खड़े ना हो, उसके ऊपर कुछ उन्होंने देवतास और असुरों को बिठा दिया वहां पे। हम शॉर्ट में कर रहे हैं कहानी क्योंकि हमारा सब्जेक्ट और लंबा वैसे है, जस्ट टू इसकी कंप्लीशन बाद में करेंगे। लेटर बिठा दिया वहां पे। तो बस समझने की बात यह कि जो देवता जहां बैठा, जो असुर जो बैठा, जिसने जो स्थान ग्रहण किया, उसका अपना वो स्थान बन गया, वो उसका अपना एक एट्रीब्यूट है। हर देवता का, हर असुर का अपना एक एट्रीब्यूट है। हर इंसान का जैसे अपना एक एट्रीब्यूट है, उसकी अपनी क्वालिटी है, वैसे ही हर देवता की भी अपनी एक क्वालिटी है। Now let's understand कि वो क्वालिटीज क्या है, कैसे हैं। आप 45 devta की बात करते हैं तो 45 devta विराजमान हुए इस औंधे मुंह लेटे vastu purush के ऊपर। मैं दोबारा बोल रहा हूँ, vastu purush की कहानी है, vastu purush का विस्तार हम अपने सब्जेक्ट में आगे जाके करेंगे, उसके विस्तार पे नहीं कर रहे। आज हम देवता फील्ड पे ही बात करेंगे सर। जब वो देवता अपनी जगह पे विराजमान हो गए सारे देवता, तो उन देवताओं को उस जगह की एक तरीके से विरासत मिल गई, एक तरीके से कब्जा हो गया उनका, मालिकाना हक हो गया उनका। अब जब उन देवताओं का उन जगहों पे हक अपना बन गया, स्थापित हो गया, तो उनका अपना जो एट्रीब्यूट है उस जगह पे काम कर रहा है। उस जगह पे उनका जब एट्रीब्यूट अपना काम कर रहा है तो वो अपनी विशेषताएं उस एट्रीब्यूट से सबको प्रदान करेंगे, अपनी जो उनकी खासियत है उसको प्रदान करेंगे। आप में से कुछ लोग हो सकता है जो बिल्कुल नए हो, जो फर्स्ट टाइम vastu अटेंड कर रहे हो कोई भी सब्जेक्ट, तो उनके लिए मैं ये स्लाइड लगा रहा हूँ, just for understanding for 1 minute. एक मिनट, is this, I am showing it to you. Hope this is visible to you all. Just give yes no.
Yes sir.
Yeah. So ये राउंड शेप के अंदर आएगा। राउंड शेप में क्यों है, चौरस क्यों नहीं है, उसकी देवता कैसे बन रहे हैं, ये कैसे कैसे बन रहा है, पूरा चक्र कैसे बन रहा है, this is all the part of the journey. इसको कंप्लीट जर्नी में हम लेंगे इसको, तो इसलिए इतना डिटेलिंग में नहीं, बस जस्ट टू अंडरस्टैंड दैट ये जो चक्र है, इस चक्र के अंदर जो नाम लिखे हैं, जहां जहां पे जो जो नाम लिखे हैं वो 45 देवता है ना। अब उसको आप काउंट करेंगे, आगे जाके हम काउंट भी करके देखेंगे, ये 45 देवता है। हर जगह पे बैठे हुए देवता का अपना एक एट्रीब्यूट है। जब इसको हम किसी भवन पे लगाते हैं तो जहां पे वो देवता विराजमान होते हैं उसका अपना एक एट्रीब्यूट काम करता है। सो, आज के पर्सपेक्टिव से हम दो देवता फील्ड को ज्यादा कंसिडर करते हुए देखते समझते हैं। हर व्यक्ति आज की तारीख में vastu के ऊपर सब लोग काम करते हैं और यूट्यूब पे ये बात आ आती रहती है और हर जगह पे आती है कि घर में टॉयलेट के ऊपर अगर हम देखें, टॉयलेट यहाँ पे बनाए, यहाँ पे ना बनाए, और ऐसे ही करें या वैसे करें। पॉइंट ये है कि टॉयलेट अगर हम साउथ साउथ वेस्ट में अगर एक जोन बनता है साउथ साउथ वेस्ट का, उसमें बना भी देते हैं तो क्या उसमें बनाना भी सही है, उचित है या नहीं है, ये एक आज का विषय रहेगा। आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता देता हूँ कि हम सारे टॉपिक्स को हम लेंगे और टॉपिक्स कौन कौन से लेंगे वो मैं आपको इस इस क्लास के अंत होने से पहले मैं आपको शेयर कर दूंगा वो सारे। कुणाल जी ने अपना वीडियो ऑन किया, नया नयान जी ने अपना वीडियो ऑन किया। Thank you and I request all of you to keep your videos on so that it can be an interactive session. Right. So is this screen is visible to you? क्या आपको स्क्रीन नजर आ रही है?
अभी आखिर नजर आ रहा है सर। अब अब आया, हाँ अभी आया सर।
ऑलराइट। सो हमारा पॉइंट ये था कि इसमें से हम दो एनर्जी फील्ड को आज पिकअप कर रहे हैं जो साउथ साउथ वेस्ट की है, और जिन दो एनर्जी फील्ड का नाम है गंधर्व और भृंगराज। अब ये सारी एनर्जी फील्ड के ऊपर कैसे कैसे काम होगा और ये सारी एनर्जी फील्ड कैसे डिफाइन होंगी, या ये चक्र कैसे बनेगा, इस चक्र को प्लेसमेंट कैसे होगा हमारे मकान पे, भवन पे या किसी भी जगह पे, सबको हम आगे जाके अपनी क्लास में कवर करेंगे।
आज के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन आप सबके समक्ष ये है, क्या साउथ साउथ वेस्ट में टॉयलेट बनाना उचित है या नहीं है और क्यों बनाना चाहिए? और ये जब हम बात करते हैं देवताओं की, तो इस देवता का किस पर्सपेक्टिव से ये टॉयलेट बनाना यहाँ पे हमें उचित नजर आता है। आज का प्रश्न ये है और ये थोड़ा इंटरेक्टिव सेशन रहेगा। So before I started, I request if anyone can like to share their views. There is no wrong, there is no right. It is just sharing a knowledge. Whatever you know, it's sharing a knowledge. It can be good, it can, it may be uh, as per your knowledge understanding, it's all right. So question ये है कि साउथ साउथ वेस्ट में क्या टॉयलेट बनाना सही है हर लिहाज से? क्या गंधर्व की और भृंगराज की देवता फील्ड पे टॉयलेट बनाना क्या सही है हर लिहाज से? और ये बहुत बड़ा विवाद रहता है हर समय में कि टॉयलेट कहाँ है, क्या है और क्यों नहीं है और कैसे करना चाहिए। इस सब्जेक्ट को आज थोड़ा हम समझेंगे इस दो देवता फील्ड के पर्सपेक्टिव से। वाइल सेइंग दिस, हम हर देवता फील्ड के पर्सपेक्टिव से सारी चीजों को समझेंगे पूरी जर्नी के अंदर, जिसके अंदर नॉट ओनली टॉयलेट बल्कि पूरे घर की जितनी भी चीजें होती हैं, चाहे वो बेडरूम हो, किचन हो, स्टेयर्स हो और डाइनिंग रूम हो, डाइनिंग रूम हो, स्टडी टेबल हो, whatever, we will understand everything. चाहे वो लगाने का सामान हो, वस्तु हो, लाइक फ्रिज हो, चाहे टीवी हो, चाहे वो वॉशिंग मशीन हो या कूलर हो या एसी हो, ये सारी चीजें हम हर देवता फील्ड के पर्सपेक्टिव से अंडरस्टैंड करेंगे while we move into our subject.